अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel, welcome back to my another vlog। और Eid Mubarak अब सबको। ये है Eid का vlog जो कि थोड़ा सा लेट हो गया था। हम्म, बस Eid पे कुछ इतनी बिज़ी बिज़ी सा ज़िंदगी चल रही थी, कुछ समझ ही नहीं था आ रहा। तो आज मेरे तरफ आ रहे थे कुछ गेस्ट्स और मैंने यहाँ पे जो है सफाई शफाई करके सफ़ा को भी तैयार श्यार करके तो बिठा दिया था। आ, ये Eid के दूसरे दिन का सफ़ा का Dress है। आ, पहले दिन के Dress की मैं आ, कुछ कैप्चर नहीं थी कर सकी क्योंकि वो बस थोड़ा सा बिज़ी दिन था, हम लोगों की कहीं पे दावत थी। तो यहाँ मैं Eid पे बनाए थे कोफ्ते बनाए थे, साथ में मैंने बनाए थे चिकन वेजिटेबल राइस और साथ में चाट थी, साथ में दो मीठे थे और बस यानी यही चल रहा था। साथ ही Eid थी तो सोचा थोड़ी सी चूड़ियाँ शूड़ियाँ पहन ली जाएँ क्योंकि Eid का एहसास तो फिर चूड़ियों शूड़ियों से ही होता है। <laughs> तो यहाँ जी मैं भी तैयार हो गई थी और साथ में सफ़ा भी तैयार हो गई थी। और सफ़ा की भी Mehndi जो है वो एक दिन पहले लगाई थी, तो एक हाथ पे मैंने लगा दी थी और मुझे Mehndi वैसे लगानी नहीं आती है, तो वो थोड़ी जिस तरह की भी मुझसे लग सकी तो मैंने इसको लगा दी थी। साथ ही दूसरे हाथ पे जो है मेरी एक फ्रेंड ने लगा दी थी इसको Mehndi. तो बस जी यहाँ खाना शाना जो है तैयार हो चुका था, गेस्ट यहाँ पे आ चुके हुए थे। तो मैं इसी तरह करती हूँ कि जब गेस्ट आ जाते हैं तो मैं चावलों को दम लगाती हूँ ताकि चावल जो हैं वो गरम गरम से सर्व हो सकें। तो यहाँ पे चिकन टिक्का भी रेडी था और साथ में मीठे में था हलवा और साथ में रसमलाई थी। तो बस ये थी हमारी छोटी सी दावत। और सफ़ा जो है बड़ी बड़ा इंजॉय किया है इस दफ़ा सफ़ा ने तो Eid पे, क्योंकि बहुत सारे उसके जो फ्रेंड्स और कज़न्स वगैरह थे उनसे उसकी मुलाकात हुई है। तो बाकी बड़ों की Eid तो मेरा ख़्याल है काम शाम में ही गुज़र जाती है। तो बस दोपहर का खाना तो हमने खा लिया था यहाँ से, तो बस रात सोचा कि रात का खाना जो है वो बाहर से खा लिया जाए क्योंकि Eid है तो Eid पे कुछ स्पेशल होना चाहिए। तो यहाँ सफ़ा की फ्रेंड और उनकी जो फैमिली थी उनके साथ हम लोगों ने बाहर खा लिया था। यहाँ की Eid जो है इसी तरह से होती है और कुछ फैमिलीज़ मिल के जो है वो बाहर खाना शाना खा लेती हैं और बस यही Eid होती है। तो आ, यहाँ पे हम लोगों ने भी एक दिन हम लोग चले गए, एक दिन कुछ दूसरी फैमिलीज़ को बुला लिया और एक दफ़ा हाँ, ख़ुद बाहर खा लिया। तो बस यही Eid होती है यहाँ की। बल्कि इस दफ़ा तो मैंने Pakistan की Eid को तो बहुत मिस किया क्योंकि Pakistan की Eid बहुत मज़े की होती है, आपके घर और फैमिली में इतने सारे लोग आते हैं। तो यहाँ सफ़ा जो अपनी फ्रेंड के साथ बैठी एंजॉय कर रही थी और आ, हम लोगों ने भी पिज़्ज़ा शिज़्ज़ा खाया और उसके बाद जो है यहाँ पे आ, कुछ फायरवर्क्स वगैरह का सीन था तो हम लोगों ने वो देखे और उसके बाद जो है हम लोग तो आ गए थे घर। और ये जो क्लिप्स हैं कुछ ये कुछ सेकंड डे के हैं और कुछ थर्ड डे के हैं। फ़र्स्ट डे पे तो मेरा दिन बहुत बिज़ी था, तो इसलिए मैंने फ़र्स्ट डे पे कुछ इस तरह से कैप्चर नहीं किया। तो बस मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर करती हूँ अपने थर्ड डे का भी vlog. और थर्ड डे में हम लोग गए थे बीच और यहाँ का जो बीच है वो बहुत खूबसूरत है। और हमने सोचा कि आज जो है आ, हम लोग बीच चलते हैं। तो बस हम लोग जो फैमिली थी हमारी यहाँ पे जो भी छोटी सी फैमिली है हम लोगों ने प्लान किया कि हम लोग बीच साइड चलते हैं। तो यहाँ सफ़ा अपनी पूरी तैयारियों के साथ गई हुई थी। बड़ा फ्लोरल सा Dress पहन के साथ में उसने हैट भी लिया हुआ था और सन ग्लासेस भी लिए हुए थे। तो उसका तो बड़ा वो बीची बीची टाइप वाइब्स चल रही थी उसकी। <laughs> तो बस हम लोग जी पहुँच गए थे और ये था बहुत खूबसूरत सा व्यू। और जो ये सिटी से थोड़ा सा बाहर है आ, तो यहाँ बहुत ही प्यारा सा व्यू था। शाम होने वाली थी वैसे तो बहुत गर्मी थी तो शाम होने वाली थी तो इसलिए जो है इतना गर्मी का पता नहीं चला। लेकिन ये कि अब यहाँ पे बहुत शदीद गर्मी शुरू हो गई हुई है तो बाहर निकलना तो बहुत मुश्किल हो जाता है और गर्मी में बैठा भी नहीं जाता। तो सफ़ा ने तो अपने यहाँ कज़न्स के साथ बहुत सारा एंजॉय किया साथ में मिट्टी और पानी से खूब खेला। तो यही थी हमारी छोटी सारी ईद और I hope आप लोगों की भी ईद जो है वो बहुत मज़े की गुज़री होगी और हम लोगों की भी ईद मज़े की भी गुज़री है और बिज़ी भी बहुत गुज़री है। मुझे तो लगता है ईद जो है तब तक ही होती है जब तक बंदा जो है वो छोटा होता है। जब वो बड़ा हो जाता है तो फिर तो ईद कामों में ही गुज़र जाती है। तो कभी घर के काम तो कभी बाहर के काम, कभी बच्चों के काम। तो ईद जो है बच्चों की होती है तो बच्चों ने तो भाई खूब सारा एंजॉय किया और खूब सारी ईदी शीदी भी इकट्ठी की। खैर बच्चों की ईदी तो होती तो अम्माओं की ईदी है। <laughs> तो वैसे इसी तरह से हमारी ईद जो है वो गुज़र गई थी और फिर इंशाल्लाह मिलती हूँ मैं आपके साथ अगले vlog में और तब तक के लिए इसी vlog से गुजारा कर लें। <laughs> जैसा कि मैंने बताया कि इस टाइम हम लोग बीच पे गए थे और उसके बाद जो है वो फायरवर्क्स वगैरह का सीन था। मैंने पिछले ईद पे भी फायरवर्क्स वगैरह की जो हैं वो वीडियोस वगैरह कैप्चर की थी तो इस दफ़ा भी कुछ किए हैं तो मैं वीडियो के एंड पे उसको शेयर करूँगी और फिर मिलती हूँ इंशाल्लाह अगले vlog में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ और इंशाल्लाह अगले vlog में फिर अच्छे से vlog के साथ फिर से मुलाकात होती है। और बस जी ये थे फायरवर्क्स और मैंने तो खूब इंजॉय किए फायरवर्क्स, आप लोग भी मेरे साथ इंजॉय करें और अल्लाह हाफ़िज़, फिर मिल, मिलती हूँ इंशाल्लाह अगले vlog में।